Hello and welcome dear student. तो आज जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारे सेट में जो हमारी एक चैप्टर अभी जो चल रहा है सेट का, ठीक है, वो हमारा ख़त्म हो चुका है ऑलरेडी। उस पर मैंने कार्डिनल लेक्चर नंबर 2 में ऑलरेडी आपका अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है ना। तो अब जो है हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। अभी तक कार्डिनल नंबर और सेट में जितने भी प्रीवियस ईयर 2008 से लेकर 2019 तक जो भी क्वेश्चन है हम सारे आज यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा, उनके वीडियो में अपलोड करूँगा, सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व करके भी बताऊँगा, ठीक है ना। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम लोग। देखिए ये 2019 में आ चुका है, ये nimcet 2019 और 2008 है ना, दो बार आया है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, है ना। तो अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करना है। क्या दिया है, सपोज A1 A2, ठीक है, सपोज A1 A2 से लेके A30 तक आपके पास है ना, are the 30 set, आपके पास 30 सेट दिए हुए हैं। कितने, 30 सेट हैं आपके पास A1 से लेके A30 तक, ठीक है। ईच विथ 5 एलिमेंट, मतलब टोटल 30 सेट है और सभी में कितने एलिमेंट है, 5 एलिमेंट है, है ना। और आपके पास और कितने हैं, B1 से लेके Bn तक n set है, है ना। B1 B2 से लेके Bn तक n number of set आपके पास दिए हुए हैं और सभी सेट में टोटल कितने एलिमेंट है, 3 एलिमेंट है, है ना। तो अब उन्होंने बोला कि अगर आप सारे टोटल 30 है ना, आई से लेके आई की जो वैल्यू है 1 से लेके 30 तक जा रही है यूनियन, है ना, मतलब टोटल 30 sets का यूनियन लेते हैं और वो बराबर आएगा किसके, यूनियन ऑफ BN है ना, जो BN है, ये दोनों का जो आप निकालेंगे, दोनों का सम निकालेंगे तो वो किसके बराबर आएगा, S के बराबर आएगा ना। It is equal to S। ये कुछ क्वेश्चन ने इस तरह से मेंशन किया हुआ है ना कि तो अब आपको बोलना है कि assume that each element of S, assume करना है आपको, ये मान के चलना है कि S के अंदर का हर एलिमेंट, S के अंदर का हर एलिमेंट बिलोंग करेगा किसको, exactly 10 of the AIs and exactly 9 of the BJs, है ना। तो हमें n number of, मतलब क्या है कि S के अंदर आपको मानना है कि S के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं, ठीक है, S के अंदर जो भी एलिमेंट है उन एलिमेंट के एग्जैक्टली 10 एलिमेंट, एग्जैक्टली 10 एलिमेंट इसको बिलोंग करेंगे और एग्जैक्टली 9 एलिमेंट इसको बिलोंग करेंगे। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए बहुत इजी है। अगर आप एग्जाम में सॉल्व करने जाएंगे तो 1 मिनट में सॉल्व हो जाएगा। मैं यहाँ कर रहा हूँ तो थोड़ा लेंथी लगेगा आपको, बट खुद से करेंगे तो बहुत जल्दी सॉल्व होगा, है ना। तो क्वेश्चन ने बोला यूनियन, तो मतलब यूनियन कैसा, A1 union A2 union A3, है ना, इससे लेके कहाँ तक, A30 तक आपको यूनियन लेना है, ठीक है ना। उसी तरीके से B का बोला है तो B1 union B2 union B3 से लेके कहाँ तक, BN तक, ये तरीका है, ठीक है ना। तो अब हम क्या करते हैं, हमें क्या बोला क्वेश्चन ने, क्वेश्चन ने बोला कि सेट ए के अंदर, सेट ए के अंदर कितने एलिमेंट हैं, sorry total number of sets कितने हैं हमारे पास, 30, ठीक है, और हर के अंदर कितने एलिमेंट हैं, 5 एलिमेंट है ना। जितने भी ए सेट हैं टोटल 30 हैं और सभी के अंदर 5 एलिमेंट्स हैं। और क्वेश्चन ने आपको ये भी बोला कि S, ये जो S है, है ना, सेट S, इन दोनों को यूनियन लेके, इन दोनों का यूनियन मिलके S बन रहा है, ठीक है। तो S के टोटल 10 एलिमेंट बिलोंग करेंगे किसको, इसको, है ना। अब S के अंदर कितने एलिमेंट है वो तो हमें पता नहीं है, तो उसको मान लिया हमने x, number of elements in S, है ना। इसको x को आप लिख लीजिए, ये x है, ठीक है, यहाँ ब्रैकेट में लिख दीजिए x, number of element in S, है ना, number of elements in S। अब कितने एलिमेंट S के कितने एलिमेंट A को बिलोंग करते हैं, वो है 10, ठीक है ना। तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल दीजिए आप, कितनी हो जाएगी, 30 इंटू 5 अपॉन 10, यह आ जाएगा 15, ये 15 आ रहा है, ठीक है ना। चलिए अब ये आ रहा है। अब हमें क्वेश्चन ने क्या बोला कि जो B है, ये जो B है सिमिलर हम जो हमने A के लिए किया वही B के लिए करेंगे। तो B के लिए कैसे करेंगे, B के लिए कैसे करेंगे हम लोग, B के लिए करना कुछ नहीं है, ठीक है। B के लिए B में B के टोटल सेट कितने, n set है, ठीक है, और हर में कितने एलिमेंट है, 3, ये 3 हो गए, ठीक है। अब B के कितने एलिमेंट, B के कितने एलिमेंट बिलोंग करते हैं, मतलब सॉरी S के कितने एलिमेंट B को बिलोंग करते हैं, that is 9, ठीक है ना। और number of element in S वो अकेला x हो जाएगा, है ना। बस अब यहाँ सॉल्व कर दीजिए, n की वैल्यू निकालना है तो कितना हो जाएगा, 9 इंटू x की वैल्यू 15 है, डिवाइड बाय 3, 3 1 3, 3 3 ज़ा, तो n की वैल्यू आ रही है 15, सॉरी 45, I am sorry, n की वैल्यू 5, 15 3 ज़ा 45 आ रही है, मतलब आपका आंसर है ए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखें यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया है, in a survey where 100 students reported which subject they like, है ना। 32 स्टूडेंट, 100 स्टूडेंट थे जिनमें से 32 को क्या पसंद आया, मैथ, 38 को बिजनेस, 30 को लिटरेचर, है ना। 7 स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्हें मैथमेटिक्स और लिटरेचर दोनों पसंद है, 10 स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें मैथमेटिक्स एंड बिजनेस दोनों पसंद है, है ना, और 8 ऐसे हैं जिन्हें बिजनेस और लिटरेचर दोनों पसंद है। आपके पास 5 ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिन्हें तीनों सब्जेक्ट पसंद है, ठीक है। तो the number of student who liked exactly one subject is, मतलब एक सब्जेक्ट का, है ना। तो अगर आपके पास 3 सेट दिए हैं, अगर आपके पास 3 सेट दिए हैं और 3 सेट में से आपको कोई बोलता है कि एग्जैक्टली वन का बताओ, एग्जैक्टली वन का बताओ, तो इसका टोटल एक फॉर्मूला होता है, है ना, कि नंबर ऑफ, अगर आप इसको निकालना चाहते हैं तो ऐसा हो जाएगा, number of student who liked exactly one, है ना। तो इसका फॉर्मूला आप लगा दीजिए, बहुत आसान है फॉर्मूला क्वेश्चन करने में, ठीक है ना। एग्जैक्टली वन, है ना, वन ऑफ मैथमेटिक्स, बिजनेस या लिटरेचर, तीनों में से कोई एक, मतलब हमें ऐसे बच्चे चाहिए जिन्हें तीनों में से कोई एक पसंद हो। तो उसके लिए फॉर्मूला होता है एन, पहले मैथ के लिए ले लीजिए एम, ठीक है, plus N B plus N L, है ना। फिर अब 2, देखिए सभी में 2 आता है ना, 2 फॉर्मूला होता है 2 इंटरसेक्शन ऑफ एम बी, फिर बी एन, फिर होगा एम एल। तो हमने 2 क्या करा, हमने बाहर निकाल दिया और उसको ऐसे लिख दिया, इसको हमने ऐसे लिखा 2 of n number of elements in M intersection B है ना, प्लस -2 कॉमन निकाल दिया, ठीक है, तो ये हो जाएगा N B intersection N plus ये हो जाएगा एन एम बी हो गया, बी एन हो गया, और आखिरी में बचेगा आपका एम एन इंटरसेक्शन एल, ठीक है। तो इस टाइप से plus 3 number of elements in M intersection B intersection L। बस अब यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए उठा के, आप सॉल्व कर सकते हैं इजीली इसे, ठीक है। तो एन एम की वैल्यू कितनी है हमारे पास, 32, 32 प्लस 38 प्लस कितना है आपके पास 30, ठीक है, -2, ठीक है। मैथ और बिजनेस कितने बच्चों को पसंद है? मैथ और बिजनेस बस पसंद है 10 को, 10 प्लस बिजनेस और लिटरेचर कितनों को पसंद है, 8 को, ठीक है। और मैथमेटिक्स एंड लिटरेचर कितने के पसंद है, 7 को, ठीक है, प्लस 3 इंटू इसकी वैल्यू है 5, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 100 माइनस 10 18, 18 प्लस 7 25, 25 2 ज़ा 50 प्लस 15, ठीक है। तो हो जाएगा आपका 50 प्लस 15 that is 65, यही आपका आंसर है, that is option B, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप इस तरह से कर सकते हैं। देखिए ये तो हुई कन्वेंशनल मैथमेटिक्स, ठीक है, आप जो फॉर्मूले के हिसाब से क्या इसे वेन डायग्राम से कर सकते हैं हम लोग, है ना। तो वेन डायग्राम से इसको ट्राई करते हैं और आप देख सकते हैं कि क्या हम इसे 1 मिनट में निकाल सकते हैं, है ना। तो ये हो गया आपका वेन डायग्राम के लिए हम बना लेते हैं यहाँ पे फटाफट, ये हो गया आपका, ये बना दिया, ठीक है ना। वेन डायग्राम के लिए हम एक बार इसको ट्राई करते हैं। चलिए तो देखिए ये हो गया मैथमेटिक्स, ये हो गया मैथ, ये हो गया बिजनेस और ये हो गया आपका लिटरेचर, ठीक है ना। तो अब क्वेश्चन ने बोला कि आपके पास तीनों का मैथ, मैथमेटिक्स, बिजनेस और लिटरेचर तीनों पसंद करने वाले कितने बच्चे, 5, तो आपने यहाँ 5 लिखा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है that is mathematics and business का इंटरसेक्शन है ना। ऐसे बच्चे जो मैथ और बिजनेस दोनों को पसंद करेंगे, मैथ और बिजनेस दोनों को पसंद करने वाले 10 बच्चे, तो 5 इधर चलेगा तो इधर आ जाएगा 5, ठीक है ना। अब कितना बोला उसने, बिजनेस और लिटरेचर को पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं, 8, तो 5 इधर गए तो यहाँ आएगा 3, ठीक है। फिर मैथमेटिक्स और लिटरेचर को पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं, 7, तो यहाँ हुए 5 तो यहाँ आएगा 2, ठीक है ना। चलिए ये हो गया। अब क्वेश्चन ने आपसे क्या बोला, आपसे क्वेश्चन ने बोला है कि मैथमेटिक्स टोटल बच्चों को कितनों को पसंद है, 32 को, है ना। मैथमेटिक्स कितने बच्चों को पसंद है, हाँ 32 बच्चों को मैथ पसंद है, तो 5 प्लस 5 10 प्लस 2 हो गया 12, तो 32 माइनस 12 कितना होगा, 20, ठीक है। बिजनेस पसंद है 38 को, तो 5 प्लस 5 10 और 13, 38 माइनस 13 करेंगे तो ये भी मिलेगा आपको 25, है ना, और ये नीचे वाला 20 आ जाएगा ऑटोमेटिकली। 5 प्लस 2 7, 7 प्लस 10, 10 माइनस 30 तो होता है 20। अब उसने बोला था एग्जैक्टली वन सब्जेक्ट, तो एग्जैक्टली वन वाले यही बच्चे हैं जिन पे मैं शेड कर रहा हूँ, ये वाले, वाले और ये वाले तीनों को ऐड कर दो तो कितना हो गया 20 प्लस 20 प्लस 25 कितना आ गया 65 is your answer, ये आ गया, ठीक है ना। तो वेन डायग्राम से भी आप ऐसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, हमें दिया है कि let A and B two sets containing 4 and 2 element respectively, the number of subsets of A cross B, है ना, नंबर ऑफ सबसेट हमें निकालने हैं किसके, ए क्रॉस बी के, each having at least 3 elements, है ना, each having 3 elements, 3 or more elements, I am sorry यहाँ पे क्वेश्चन मैंने थोड़ा गड़बड़ लिख दिया है, at least having at least 3 elements is, है ना, at least having 3 elements is, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए क्या दिया है आपका इसमें 256 है, ऑप्शन बी है आपका 220, ऑप्शन सी है आपका 219 और ऑप्शन डी है आपका 211, ठीक है ना। तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, है ना। हल्का सा हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, पहले आपको मालूम है कि देखिए number of elements in A वो कितने हैं आपके पास 4, और number of elements in B है आपके पास 2, ठीक है ना। देखिए मैंने एक फॉर्मूला आपको बताया था कि अगर आपको number of elements in A cross B निकालना हो, number of elements in A cross B निकालना हो तो आप ऐसे कर सकते हो उसे, number of elements in multiply by number of elements in B, तो कितना हो जाएगा 4 2 ज़ा 8, है ना, टोटल जाएगा आपका 8। तो 8 एलिमेंट्स ऐसे हैं आपके पास जो नंबर ऑफ एलिमेंट, मतलब ए क्रॉस बी में टोटल एलिमेंट कितने आपके पास, वो आपके पास 8 है, ठीक है। तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, देखिए number of elements in A cross B हमारे पास टोटल कितने आ गए, 8 आ गए, ठीक है ना। तो अब हमें क्या निकालना है, देखिए हमें वो एलिमेंट निकालने हैं, ठीक है। हमें क्या निकालना है, number of subsets of A cross B each having at least 3 or more elements, है ना, ये एटलीस्ट 3 और मोर होना चाहिए, 3 और मोर, ठीक है, 3 और मोर is, है ना, 3 या 3 से ज़्यादा, 3 या 3 से ज़्यादा, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे एलिमेंट निकालने पड़ जाएं जहाँ पे आपको क्या करना है, आपको वो सबसेट, है ना, मतलब आपको वो सबसेट ढूंढना है, आपको क्या करना है, ऐसे सबसेट ढूंढना है जहाँ पे जिन सबसेट के अंदर 3 या 3 से ज़्यादा एलिमेंट हो, ठीक है ना। तो देखिए मतलब क्या है कि आपके पास टोटल एलिमेंट कितने, 8, ठीक है, उनसे आपको कितने लेना है, 3, है ना, 3 के लिए तो ये होगी। अब 3 से ज़्यादा के लिए क्या बनेगा, 8C4 plus 8C5 plus 8C6 plus 8C7 plus 8C8। अब देखिए जिन्होंने परम्यूटेशन नहीं पढ़ा है, शायद उन्हें ये चीज़ समझ नहीं आएगी, ठीक है। तो फॉर the time being आप इस चीज़ को छोड़ सकते हैं अभी के लिए, फ़िलहाल के लिए आप इसे चाहें तो छोड़ सकते हैं, बट मेरा सजेशन ये है कि बहुत ईजी है परम्यूटेशन, NCR का फॉर्मूला हम सभी ने पढ़ा होता है तो वहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं, बहुत ईजी है, ठीक है ना। तो देखिए इसको सॉल्व करना है हमको, तो अब आप देखिए ये हमने क्यों लिखा फॉर्मूला, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला था हमें वो नंबर ऑफ सबसेट वो बताइए जहाँ पे जिनमें 3 एलिमेंट हो या 3 से ज़्यादा हो, ठीक है ना। तो अगर इसको कैलकुलेट करना है आपको, इसको कैलकुलेट करना है तो आपको एक फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, वो होगा 8C0 से लेकर फिर 8C1 से लेके आपका जाएगा 8C8 तक, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें 8C3 से चाहिए, मतलब हमें 8C0, 8C1 और 8C2 को छोड़ना पड़ेगा। तो वो क्या कर दिया हमने, नीचे लेके माइनस कर दिया, ये हो गया 8C0, हमने यहाँ से माइनस कर देंगे, प्लस 8C1 plus 8C2, ठीक है। ये इस पूरे को ओपन करके उसमें से ये 3 हटा देंगे तो हमें इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अगर मैं इसको सॉल्व करने जाऊँ, अगर आप इसको परम्यूटेशन आपको आता है तो आंसर आएगा 2 की पावर 8, है ना। और इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ तो 8C0 होता है 1, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 8, और ये 8C2 को अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका factorial 8 divided by factorial 8 minus 2 divided by factorial 2, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका, इसको सॉल्व कर देते हैं ऊपर हम लोग यहाँ सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। फैक्टोरियल 8 वैसे ही रहेगा, डिवाइडेड बाय फैक्टोरियल 8 मतलब ये हो जाएगा फैक्टोरियल 6 और यहाँ आएगा फैक्टोरियल 2, ठीक है। तो इसको ओपन कर दीजिए 6 तक, ये हो जाएगा 8 इंटू 7 फैक्टोरियल 6, 6 से 6 कैंसिल, और ये 2 फैक्टोरियल भी ओपन होकर बन जाएगा 2 इंटू 1, यानी कि 2 1 2, 2 2 4 था, तो ये हो गया 4 8 28 आएगा ये वाला, ठीक है ना। तो 28 प्लस 8 आपका 36 प्लस 37, ठीक है। तो 2 की पावर 8 माइनस 37 आप कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो I guess 2 की पावर 8, 2 2 5 2 2 की पावर 32, 2 की पावर 6 होगा आपका, 2 की पावर 32, 2 की पावर 6 होगा आपका 64, तो 256 आएगा आपका, 256 माइनस 37 करेंगे तो ये बन जाएगा आपका 219, ये वाला, ठीक है। तो ऑप्शन आपका सी वाला है। अच्छा देखिए, ये तो हो गया, क्या हमने इस तरीके से करा, ये क्वेश्चन तो हमने इस तरीके से करा। क्या अगर जिनको समझ नहीं आया है, जिनको ये समझ नहीं आया कि मैंने कैसे करा, तो बेटा आप लोगों को लोड लेने की जरूरत नहीं, मैं आपको समझाता हूँ कैसे करना है ना। I wish आपने ये लिख लिया होगा। तो देखिए, जिनको ये समझ नहीं आया, जिनको ये समझ नहीं आया, छोड़िए, यहाँ देखिए इसको सॉल्व करना शुरू करिए। आप NCR का फॉर्मूला ये वाला याद कर लीजिए, NCR factorial होता, इसका फॉर्मूला होता है factorial n divided by factorial n minus r divided by factorial r, है ना। मैं एक दो करके दिखा देता हूँ, आप खुद से करना और फिर सबको ऐड कर देना, ईजिली सॉल्व कर लेंगे आप लोग, ठीक है ना। तो देखिए कैसे करते हैं। चलिए मान लीजिए मैंने 8C5 लिया, ठीक है, 8C5, ठीक है। इसको सॉल्व करिए, कितना होगा, factorial 8 divided by factorial 8 minus 5 और ये होगा आपका फैक्टोरियल 5, ठीक है। स्कूल टाइम पे हम सभी ने इसको सॉल्व किया हुआ है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, फैक्टोरियल 8 को ओपन कर लीजिए, 8 ये कितना है, ये आएगा आपका कितना, ये हो जाएगा आपका 8 माइनस 5, ठीक है। तो ये फैक्टोरियल 8, चलिए इसको छोटा छोटा कर देते हैं थोड़ा, ठीक है। 8C5 ये बनेगा आपका factorial 8 whole divided by 8 minus 5, ये बन जाएगा आपका फैक्टोरियल 5। ये हो गया आपका फैक्टोरियल 8 को ओपन कर दीजिए, है ना, 8 into 7 into 6 into 5 factorial तक, ये कितना है 5 माइनस 3 आएगा, तो जैसे 3 तक ओपन कर लीजिए, नहीं नहीं 5 तक ही रहने दीजिए, ठीक है, अभी बता रहा हूँ क्यों। ये हो जाएगा कितना, ये बन जाएगा आपका factorial 3 divide by factorial 5, factorial 5 से फैक्टोरियल 5 कैंसिल हो गया, ठीक है। इसको ओपन कर लीजिए 3 को, तो हो जाएगा 3 इंटू 2 इंटू 1 यानी कि 6 ना, पूरा 6 है, 6 6, ये 6 कैंसिल हो गया, तो ये 56 देगा आपको, कितना देगा 56, मतलब 8C5 की वैल्यू आपको 56 मिलेगी, ठीक है ना। 8C1 तो +1 होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो +1 देगा, ठीक है ना। तो यहाँ से इसको सॉल्व कर लीजिए, फिर इसको इसको सबको ऐड कर दीजिएगा, 219 मिलेगा आपको, है ना। तो चलिए ये एक दूसरा तरीका भी होगा जिससे आपको समझना था, ये परम्यूटेशन वाला लॉजिक यहाँ पे लगा हुआ है। अगर आपको परम्यूटेशन नहीं आता है तो कोई बात नहीं, जब आप परम्यूटेशन करेंगे तब आप इस टाइप के क्वेश्चन लगा सकते हैं। सेट के अंदर आपको परम्यूटेशन के क्वेश्चन भी मिलेंगे और बाइनोमियल वाले भी मिलेंगे। अगर आप अभी पढ़ रहे हैं RD Sharma और अगर आपको सेट में ऐसे क्वेश्चन मिले जहाँ आपको बाइनोमियल लगाना पड़ रहा है, आपको परम्यूटेशन लगाना पड़ रहा है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप उन क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं, जब आप परम्यूटेशन पढ़ेंगे जब उनको सॉल्व कर लीजिएगा। कुछ बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है कि सर वो क्वेश्चन नहीं बन रहा है, घबरा गए, बन ही नहीं रहे, तो भैया पहले एक बार चेक कर लो कि शायद उसमें किसी और चैप्टर का लॉजिक लग रहा होगा, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल हम इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे, इसके आगे के क्वेश्चन करेंगे। Thank you.